हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं जो है प्रेजेंटेशन ऑफ डाटा का सेकंड टाइप डायग्राम। डायग्राम का मीन क्या होता है कि डाटा को इस तरीके से शो करना कि वो अट्रैक्टिव लगे, जो है इजी लगे और जिससे कंक्लूज़न निकाला जा सके, समझ में आ सके, वो उसके लिए क्या बनाते हैं हम, डायग्राम बनाते हैं डाटा के लिए। तो उसके अंदर आता है बेटा आपका टाइप्स ऑफ डायग्राम, कितने जो है प्रकार के बना सकते हो आप। इसके अंदर लिखिए बेटा डायग्राम के अंदर, डायग्राम्स के अंदर फर्स्ट जो डायग्राम बना सकते हैं बेटा हम, या ये कहें कि कितने टाइप्स के डायग्राम बनाते हैं, उसमें फर्स्ट जो है टाइप का आता है बेटा आपका बार डायग्राम। बार डायग्राम को आप क्या कहते हो, दंड चित्र भी कहते हो हिंदी में। नेक्स्ट आता है बेटा आपका आयत rectangular diagram. Rectangular diagram, rectangular diagram को क्या कहते हो आप, आयत चित्र भी कहते हो। थर्ड पॉइंट आता है बेटा आपका पाई डायग्राम। पाई डायग्राम को क्या कहा जाता है, वृत्तीय चित्र कहते हो। लास्ट वन आता है बेटा आपका पिक्टोग्राम्स एंड कार्गोग्राम्स, चित्रलेख तथा मानचित्र। अब हम इस वीडियो के अंदर इन पांच जो है चार तरह के आपके जो है डायग्राम्स होते हैं उनकी डिटेल डिस्कस करेंगे। सबसे पहला डायग्राम कौन सा आपका, बार डायग्राम। फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस करते हैं बार डायग्राम। दंड चित्र, दंड चित्र सबसे पॉपुलर है। इसके अंदर क्या कहता है, बार की क्या देखी जाती है, लेंथ चेक की जाती है। फर्स्ट जो है आपका बार डायग्राम की बात करें, यही है आपका बार डायग्राम के अंदर क्या चेक की जाती है, आपकी बार की लेंथ चेक की जाती है, लेंथ चेक की जाती है। इनकी जो है ब्रेथ जो है सेम रहती है, बट लेंथ क्या होती है, जो है कम ज़्यादा होती है इनकी। ये किसके रूप में शो किए जाते हैं? आपके ये तो हॉरिजेंटल होते हैं या फिर वर्टिकल होती हैं, दो तरीके के होती हैं ये। और जो सेम जो है डिस्टेंस के ऊपर बनाए जाती हैं। क्लियर बेटा ये? बार डायग्राम कौन से डायग्राम है? वे डायग्राम हैं जिन्हें आप रेक्टेंगल फॉर्म में शो करते हो या वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल के रूप में पाए जाती हैं और इनकी जो लेंथ है वो डाटाज को शो करती है और जो ब्रेथ की बात करें, चौड़ाई की बात करें, वो क्या रहती है? सिमिलर रहती हैं। उसके बाद आती है जी बार डायग्राम आपके डिफरेंट टाइप्स के हैं। फर्स्ट टाइप आती है बेटा आपकी सिंपल बार डायग्राम। इसे हिंदी में क्या कहते हो? सरल दंड चित्र। एक एक लिखते जाएँगे बेटा, एक एक को हम डिस्क्राइब करते जाएँगे। सरल दंड चित्र। सरल दंड चित्र क्या है? जिसमें एक वैल्यू एक टाइम के अंदर एक वैल्यू शो करते हो, जो कि टाइम के अकॉर्डिंग क्या शो करती है? आपकी ज्योग्राफिकल कंडीशंस को शो करती हैं, है ना। इसके अंदर क्या आता है आपको शो करना है, जैसे जो है डिफरेंट ईयर्स की जो है सेल्स शो की जा सकती है, प्रोडक्शन शो किया जा सकता है, है ना। पॉपुलेशन से रिलेटेड डाटा हो सकते हैं, पॉपुलेशन से रिलेटेड डाटा हो सकते हैं इसके अंदर। ये किसके अंदर बनाए जाते हैं आपके? सिंपल बार डायग्राम के अंदर बनाए जाते हैं। ये क्या है? डिफरेंट ईयर के अंदर यदि हमें इस तरीके से दिया गया और डिफरेंट ईयर के अंदर हमें सेल्स गिवन हो, प्रोडक्शन गिवन हो, पॉपुलेशन गिवन हो, तो उसके लिए हम कौन सा डायग्राम यूज़ करते हैं? बार डायग्राम यूज़ करते हैं, सिंपल बार डायग्राम यूज़ करते हैं। सिंपल बार डायग्राम का एक बेटा एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज ईयर दे रखे हैं हमें और जो है सपोज जो है स्ट्रेंथ ऑफ कॉलेज दे रखी है। इस तरीके से हमें टेबल दी गई है, हमें शो बनाना है बेटा बार डायग्राम, तो किस तरीके से बनाओगे? सपोज डाटा दिया गया है, सपोज two thousand fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, ये डाटा दिया गया सपोज। इसके अंदर देख रहा है सपोज हमें 500 दे रखा है, इसमें जो सपोज हमें 600 दिए गए हैं, इसमें फिर से हमें 500 दे दिए गए हैं, इसमें हमें सपोज 700 दे दिए गए हैं। इससे हमने क्या करना है, एक सिंपल बार डायग्राम बनाना है। तो सिंपल बार डायग्राम के लिए आप क्या लोगे, एक बेस लाइन लोगे।
बेस लाइन के ऊपर क्या शो किए जाएँगे, आपके ईयर शो किए जाएँगे और जो आपकी वाई एक्सिस है उसके ऊपर क्या शो करोगे, स्ट्रेंथ ऑफ कॉलेज शो करोगे। ईयर्स में सपोज ये मैंने यहाँ ले लिया एग्जांपल में 2015, 2016, 2017, 2018। बेटा ये ध्यान रखना है जो ये स्पेस है ये आपका इक्वल होना चाहिए। जब भी आप स्केल से मेजरमेंट करोगे स्पेस इक्वल लेना है। इस तरीके से ये वाला स्पेस भी आप जो है इक्वल लेके चलोगे। मेरे पास मैक्सिमम 700 है तो मैंने ये ले लिया बेटा 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700। उसमें देखिए बेटा स्ट्रेंथ ऑफ कॉलेज के अंदर 2015 के अंदर कितने हैं, 500। 500 कहाँ बेटा आपका यहाँ पे है, तो ये वाला इस तरीके से लोगे बेटा आप। स्केल से बनाओगे तो सीधा सीधा बनेगा बेटा ये आपका। उसके बाद आता है बेटा 600 आपका, यहाँ से लिया बेटा हमने 600 हमारा यहाँ पे बनता है, तो ये चीज़ इस तरीके से शो किया बेटा हमने। उसके बाद फिर से 500 बेटा, 500 यहाँ पे आएगा बेटा आपका, इस तरीके से शो करोगे। 700 है, आप स्केल से बनाओगे बेटा लाइनें जो है आपकी सीधी आएंगी बिल्कुल। इसे और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप इसे इस तरीके से शो कर सकते हो क्रॉस के अंदर, जैसे भी आप इसे हाँ, जो अट्रैक्टिव बनाने के लिए करना चाहें इस तरीके से आप ये जो डायग्राम शो करते हो वो कौन से कहलाते हैं आपके, सिंपल बार डायग्राम कहलाता है। क्लियर है बेटा। नेक्स्ट मेथड आता है बेटा आपका, ये क्या है आपका सिंपल। नेक्स्ट आता है जी आपका multiple bar diagram. Bar diagram के अंदर फर्स्ट पॉइंट होता है आपका सिंपल बार डायग्राम, सेकंड आता है बेटा आपका हाँ, जो है multiple bar diagram. Multiple bar diagrams, multiple bar diagram को हिंदी में क्या कहते हैं आप, बहुगुणी, बहुगुणी दंड चित्र। बहुगुणी मीन्स जिसमें एक से ज़्यादा जो है क्वालिटीज़ दी गई हों या एक से ज़्यादा के जो बारे में जो है कंपेयर करने के लिए दी गई हो डाटा उसको, उसके लिए कौन सा डायग्राम यूज़ करते हो आप, बार डायग्राम यूज़ करते हो। बार मल्टीपल बार डायग्राम जो है इस, ये इस जब एक प्लेस से रिलेटेड हो तो उसमें क्या कहते हैं, जो ये बार बनेंगे वो क्या होंगे, अटैच्ड होंगे एक दूसरे के साथ, जुड़वा बनाए जाएंगे। तो उसका जो एग्जाम्पल लेते हैं बेटा हम लोग, बेटा ये मैं रब कर रही हूँ, जैसे जैसे हम करेंगे उस टाइम में मैं आपको ये शो कर दूँगी एक बार। तो इसमें जो है फ़र्स्ट मेथड हमने शो किया है वो कौन सा है आपका? सिंपल बार डायग्राम, जो कि हम डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड था बेटा आपका इसमें मल्टीपल बार डायग्राम। क्लियर है? मल्टीपल को क्या कहते हैं? बहुगुणी दंड चित्र भी कहते हैं। अब इसका कोई एग्जांपल लेते हैं बेटा मल्टीपल बार डायग्राम का। जैसे आपको स्टूडेंट्स गिवन हो लाइक ए बी सी, सपोज इसमें जो है हमें इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट्स देता है और सपोज इंग्लिश के स्टूडेंट देता है। एग्जाम्पल लेना बेटा, कोई भी ले लीजिए इसमें। ए के सपोज देता है हमें जो है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इकोनॉमिक्स में आते हैं रजे, मार्क्स देता है ये हमें, यहाँ पे मार्क्स लिख लीजिए बेटा, मार्क्स इन इकोनॉमिक्स के देता है ये हमें स्टूडेंट्स के, ये मार्क्स इन इंग्लिश के देता है। सपोज़ ये फोर्टी देता है, ये थर्टी देता है, सपोज़ ये थर्टी फाइव देता है, फिफ्टीन देता है और ये थर्टी और ये ट्वेंटी फाइव देता है। कोई भी एग्जांपल लीजिए, इस तरीके से हमें इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसके लिए हम क्या बनाना है, मल्टीपल बार डायग्राम बनाना है। मल्टीपल बार डायग्राम के अंदर क्या है, आपको दो से ज़्यादा यदि इन्फॉर्मेशन दी जाती है और उनकी कंपैरिजन करने के लिए बोला जाता है तो हम कौन सा डायग्राम बनाते हैं, मल्टीपल बार डायग्राम बनाते हैं। ये मल्टीपल बार डायग्राम क्या होते हैं, आपस में जुड़े हुए होते हैं। तो इसका एक हम जो है शो करते हैं, किस तरीके से शो करेंगे इसे। एक X axis line, Y axis line लीजिए, आप एक्स एक्सिस पे शो करेंगे स्टूडेंट, वाई एक्सिस पे शो किए जाते हैं मार्क्स। मार्क्स मैक्सिमम कितने हैं, फोर्टी हैं, तो आप टेन टेन का डिफरेंस ले लीजिए बेटा, टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी फिफ्टी। ये ध्यान रखिए बेटा, ये जो डिफरेंस है वो होना आपका सेम होना चाहिए। सपोज मैंने यहाँ पे ए ले लिया है, यहाँ बी ले लिया है, यहाँ पे सी ले लिया है, ये भी डिफरेंस आपका सेम हो। अब ए के अंदर कितने कितने कहते हैं बेटा, उसके बाद ये लीजिए ये वाले पॉइंट्स लोगे आप, ये जो मैं ले रही हूँ बेटा बार डायग्राम जो बना रही हूँ इसके अंदर, वो भी क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। उसके लिए भी आपका जो स्पेस है वो सेम लिया जाएगा। आप स्केल से लोगे तो इक्वल आएगा। पहला आता है बेटा आपका, ये मार्क्स देते हैं ten twenty thirty forty and fifty. पहला लेते हैं बेटा हम इको किस तरीके से शो करेंगे। इको के लिए सपोज मैं शो कर रही हूँ प्लेन, प्लेन डायग्राम शो कर रही हूँ, या ये कहूँ स्टार वाला शो कर रही हूँ सपोज, ठीक है। इंग्लिश के लिए जो मैं शो करूँगी वो शो कर रही हूँ बेटा, इस तरीके से शो किया जा रहा है वो डायग्राम। क्लियर है बेटा। पहला था इको, इको के अंदर कितने हैं, फोर्टी स्टूडेंट्स। सपोज मैंने ये ले लिया बेटा फोर्टी स्टूडेंट्स, सपोज ये फोर्टी यहाँ पे बनेगा, ये ले दी बेटा मैंने फोर्टी स्टूडेंट्स। एक को किस तरीके से शो करना है, ये शो कर दिया बेटा एक को। कुछ भी शो कर सकते हो बेटा आप, ये डॉटेड शो कर सकते हो, लाइनिंग शो कर सकते हो, वो आपके ऊपर है बेटा जैसे शो करना चाहे। उसके बाद आते हैं बेटा आपका इंग्लिश के स्टूडेंट कितने, थर्टी, थर्टी यहाँ पे बनेगा बेटा आपका। ये वाला स्पेस और ये वाला स्पेस इक्वल हो बेटा, मेरे जो है हाथ से ड्रॉ कर रही हूँ तो इसलिए जो है कम ज़्यादा हो सकता है। आप स्केल से शो करोगे या आप जो है ग्राफ यूज़ करोगे तो उसके अंदर आपका इक्वल आएगा स्पेस। तो इसके लिए मैंने क्या शो किया है, लाइनिंग शो की है, ये शो हो जाएगी। उसके बाद बी, बी के अंदर क्या था thirty five, thirty five suppose यहाँ बीच से में आएगा, यहाँ से आएगा थर्टी फाइव। उसके अंदर कितने हैं फिफ्टीन, फिफ्टीन यहाँ तक आएगा, ये मैंने फिफ्टीन शो कर दिया है। इसके लिए क्या शो किया जाएगा, इस तरीके से क्रॉस शो करोगे। इसके लिए क्या शो करोगे, लाइनिंग शो करोगे। उसके बाद इकोनॉमिक्स के अंदर कितने हैं थर्टी, इकोनॉमिक्स के अंदर शो कर दिया थर्टी, और उसके अंदर कितने शो करने ट्वेंटी फाइव, ये शो कर दिया हमने ट्वेंटी फाइव शो कर सकते हो। इसको इस तरीके से लाइन शो करोगे। ये डायग्राम कौन सा कहलाता है आपका, मल्टीपल बार डायग्राम कहलाता है, जिसके अंदर आप कंपेयर कर सकते हो इको के और इंग्लिश के मार्क्स को। आपको डायग्राम देखने से ही पता चल रहा है कि इको के मार्क्स ज़्यादा आई हैं एज़ कंपेयर इंग्लिश के, ठीक है। यदि हम ए, ए, ए स्टूडेंट्स की बात करें तो यहाँ से पता क्या चल रहा है बेटा हमें, इको के ज़्यादा हैं इंग्लिश के कम हैं। यहाँ भी पता चल रहा है इको के ज़्यादा इंग्लिश के कम है। यहाँ भी पता चल रहा है इको के ज़्यादा है और इंग्लिश के कम मार्क्स आए हैं। नेक्स्ट आता है बेटा आपका मल्टीपल बार डायग्राम के बाद sub divided bar diagram. Third point लिखिए बेटा इसमें, सब डिवाइडेड बार डायग्राम। हिंदी में लिखिए बेटा इसे उप विभाजित, उप विभाजित दंड चित्र। उप विभाजित दंड चित्र के अंदर क्या है, किसी जो है अलग से शो ना करते, एक दंड बनाया जाएगा और उसी के अंदर क्या किया जाएगा, डिवाइड किया जाएगा, सब डिवाइडेड किया जाएगा। It means bar diagram single होगा और उसी के अंदर हम क्या शो करेंगे, अलग अलग जो है हमारे शो किए जाएंगे। क्लियर बेटा, अलग अलग उसके पार्ट्स डिवाइड किए जाएंगे। इसे हम कंपोनेंट बार डायग्राम भी कह सकते हैं। सब डिवाइडेड बार डायग्राम क्या कहा जाता है, कंपोनेंट बार डायग्राम भी कहा जाता है। इसका एग्जांपल लेते हैं बेटा, जैसे सपोज ईयर गिवन है, थोड़ा सा इधर ले लेते हैं बेटा, ईयर गिवन है, ईयर के अंदर सपोज आपको वीट, राइस ग्राम यूज़ किए गए हैं बेटा आपके। सपोज दो सालों का डाटा दिए गए हैं हमें, 2017, 2018। इसमें देते हैं सपोज हमें 30, इसमें 45 दिए हैं, सपोज इसमें 20 है, इसमें 30 है, सपोज इसमें 10 है और इसमें 15 है। इसका हम सब डिवाइडेड बार डायग्राम बनाना है। डायग्राम के लिए सेम आपका वही रहेगा, सेम एक्स एक्सिस पे क्या शो किए जाते हैं आपके ईयर शो किए जाएंगे, वाई पे क्या शो किया जाएगा आपका, फ़ूड ग्रेन शो किए जाएंगे। अब हमारे पास फूड ग्रेन है तो फूड ग्रेन शो किए जाएंगे, ठीक है। अब मैक्सिमम कितना है इसमें बेटा, 45 है, तो आप टेन टेन का डिफरेंस ले लीजिए, 10 20 30 40, या आप 5 का लेना चाहते तो 5 की टेबल भी ले सकते हो, 49 तक चली जाए, फिर 45 तक चली जाएगी। 10 का लेते हैं बेटा हम, 10 20 30 40 50 60, ज़्यादा हमें लेने की ज़रूरत ही नहीं है बेटा। उसके बाद क्या है 2017 सपोज़ मैंने यहाँ ले लिया है, 2018 सपोज़ मैंने यहाँ ले लिया है। ये डिफरेंस भी आप सेम लेके चलोगे बेटा। अब आती है बेटा आपकी बारी, मैक्सिमम कितना है 45, मैक्सिमम कितना है इसमें 45। उसके बाद देखो बेटा इसमें एक टोटल का कॉलम और बनाइए बेटा आप, ताकि हमें जो है शो करने इजी रहें। टोटल बनाइए बेटा, ये टोटल कितनी है 60, ये टोटल कितनी है आपकी 90। क्लियर बेटा। मैक्सिमम कितनी है आपके, टोटल कितनी है वीट 17 के अंदर सपोज 60 है, सपोज नहीं है ही टोटल 60, मैंने 60 के टेबल बना दी है। अब 60 के अंदर आपके ग्राम भी हैं, राइस भी हैं और वीट भी हैं, तीनों चीज़ें हैं। तो सपोज़ मैं जो है शो कर रही हूँ, वीट को शो करती हूँ बॉक्स के अंदर स्टार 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 से, ठीक है। राइस को शो कर रही हूँ बेटा माइनस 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 से, इससे शो कर रही हूँ डैश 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 से, और ग्राम को शो कर रही हूँ सपोज इस तरीके की लाइनिंग से। क्लियर बेटा, इस तरीके की लाइन से शो किया गया है। क्लियर है। अब हमें क्या करना है, पहले क्या देखना है वीट कितने हैं, वीट कितने हैं आपके 30, 30 कहाँ पे बनेगा, यहाँ तक। वीट को शो करोगे ऐसे, क्लियर बेटा? उसके बाद राइस कितने? ट्वेंटी, थर्टी प्लस ट्वेंटी कितने हो गए? फिफ्टी। ये हो गया आपके राइस। उसके बाद ये बढ़ के आपके ग्राम्स। क्लियर है बेटा? अब 2018 के अंदर भी ऐसे बनाइए, मैक्सिमम कितने? नाइन्टी, नाइन्टी तक बनेंगे टोटल, सेवेंटी, एटी एंड नाइन्टी, नाइन्टी तक ये डाटा चलेगा बेटा आपके। हो सकता है मेरी लाइनें थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी हों, बट आप यदि स्केल से बनाओगे तो ये आपके डायग्राम सही बनेंगे, और ग्राफ पे बनाओगे तो और भी अच्छा है बेटा इन चीज़ों को। इसमें पहले कहते हैं जी जो है फोर्टी फाइव कहता है वीट, फोर्टी फाइव यहाँ से आएगा बेटा आपका, ये हो गया फोर्टी फाइव। वीट के लिए शो कर दिया बेटा हमने। उसके बाद थर्टी राइस हैं, forty five plus thirty seventy five, seventy five यहाँ तक बनेगा बेटा आपका। क्लियर है? उसके बाद फिफ्टीन क्या बच गए हैं आपके, ये ग्राम बच गए हैं। क्लियर है बेटा आपका? उसके बाद नेक्स्ट आता है percentage sub divided diagram. Next जो है डायग्राम आता है बार डायग्राम का पार्ट, फोर्थ पॉइंट लिखे बेटा इसमें, परसेंटेज सब डिवाइडेड बार डायग्राम। इसे क्या कहते हो? प्रतिशत दंड चित्र। जैसे कि इसके नेम से क्लियर है, इसके अंदर क्या किया जाता है, डाटा को परसेंटेज के अंदर कन्वर्ट किया जाता है, या ये कहें इसके अंदर परसेंटेज के अंदर शो किया जाता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, टोटल यूनिट को हंड्रेड के अंदर कन्वर्ट कर लेंगे और उसके बाद उसे क्या किया जाएगा, आप जो आपका डायग्राम है उसके अंदर शो किया जाएगा। सब डिवाइडेड मतलब जैसे आपने सब डिवाइडेड डायग्राम बनाया उसी में उसी की तरह ही बनेगा सब डिवाइडेड, बट इसमें क्या है, आप अपने जो टोटल जो है दे रखे हैं आपको, चाहे वो मार्क्स दे रखे हैं चाहे वो प्रोडक्शन दे रखा है, उससे पहले क्या करो परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे, फिर जैसे सब डिवाइडेड डायग्राम बनाया सेम उसी तरीके से बनाओगे। सपोज सब्जेक्ट गिवन है हमें, जो है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गिवन है, वही ले लेते हैं बेटा आपका सेवनटीन और एटीन।
ठीक है बेटा, इसके अंदर सपोज़ आपको देता है मार्क्स देता है, इकोनॉमिक्स के मार्क्स देता है, सपोज़ मैथ के मार्क्स देता है और सपोज़ इंग्लिश के देता है। कोई भी एग्जांपल ले लीजिए बेटा इसके लिए आप। इसमें मार्क्स देता है सपोज़ हमारे ये देता है twenty five, forty, thirty five, thirty, forty two, twenty eight. Clear बेटा, ये हमें स्टेटमेंट गिवन है, तो इसको हमने क्या करना है, सबसे पहले परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स देखोगे पहले कितने बन रहे हैं। सबसे पहले इसके लिए क्या बनाया जाए, एक परसेंटेज टेबल बनाई जाए। टेबल बनाओ बेटा इसके लिए, जिससे आप क्या कहोगे परसेंटेज टेबल। टेबल के लिए सबसे पहले लिखिए बेटा यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है आपके पास, इको है, इकोनॉमिक्स है, मैथ है, इंग्लिश है। इसके अंदर कितने देर के बेटा आपको ट्वेंटी फाइव देता है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, इसके अंदर फोर्टी देता है, इसके अंदर थर्टी फाइव देता है। टोटल देता है हमें ये हंड्रेड की इक्वल लेके चलना बेटा आपने, ये हो गया बेटा आपके हंड्रेड। क्लियर बेटा। उसके बाद आप परसेंटेज कैलकुलेट करोगे, twenty five upon hundred multiply by hundred, percentage में कन्वर्ट करना है, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। ये हो गए ट्वेंटी फाइव भी रहेंगे, ये फोर्टी ही होंगे, ये थर्टी फाइव ही होंगे। ये क्या निकल जाएगी, परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगी। इसी तरीके से आप टू थाउजेंड एटीन की परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते हो। इसके लिए आप एक डायग्राम शो कीजिए, एक्स एक्सिस पे शो करेंगे आपके अपने जो ईयर शो किया जाएगा, सेम रहेगा आप जैसे बार डायग्राम शो करते आए हो। इस साइड क्या शो करोगे, वाई एक्सिस पे नंबर ऑफ स्टूडेंट शो किए जाएंगे। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के अंदर बेटा देखिए आपके जो है मार्क्स कितने आए हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट की परसेंटेज चेक करनी, नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने परसेंट है, स्टैटिक्स के अंदर कितने आए हैं, सॉरी इको के अंदर कितने आए हैं, मैथ के अंदर कितने आए हैं और इंग्लिश के अंदर कितने आए हैं। उसके लिए मैक्सिमम कितने आपका हंड्रेड ले लीजिए बेटा, टेन टेन का डिफरेंस या ट्वेंटी का, टेन का ले लीजिए, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety and hundred. इधर ले लीजिए बेटा आप ईयर लीजिए टू थाउजेंड सेवनटीन और एटीन, दो ईयर लिए बेटा हमने, सेवनटीन और एटीन। इसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले अब हमने शो करना है कि इको के लिए क्या लोगे, मैथ के लिए क्या लोगे, इंग्लिश के लिए क्या लोगे। सपोज इको के लिए मैंने शो कर रही हूँ, मैं प्लस का साइन शो कर रही हूँ, ठीक है। मैथ के लिए शो किया जा रहा है बेटा मेरे द्वारा, नेगेटिव साइन शो किया जा रहा है, डैश डैश। इंग्लिश के लिए शो कर रही हूँ बेटा मैं बॉक्स के अंदर, इस तरीके से लाइनें शो की जा रही हैं। अब हमने बनाना है बार डायग्राम। सेवनटीन के अंदर मैक्सिमम लिमिट तो वही आपकी हंड्रेड ही रहेगी।
ये बेटा मैंने डायग्राम बना दिया, ठीक है। 2018 में भी 100 ही रहेगी बेटा आपकी लिमिट, तो क्लियर है बेटा ये। अभी देखो हमने शो किस तरीके से करना है। इको में कितनी है, 25%, 25% कहाँ पे बनेगी, यहाँ पे बनेगी बेटा आपकी 25 यहाँ तक शो कर दी। इको के लिए क्या शो किया मैंने, प्लस का साइन शो किया है। उसके बाद मैथ में कितने हैं, 40, मतलब कि 25 प्लस 40 कितने होंगे आपके, 65। 65 कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा बेटा आपका। रिमेनिंग किसके होंगे आपके, इंग्लिश के होंगे। इंग्लिश के लिए आप ये लाइन शो कर सकते हो। उसके बाद ऐसे 18 के अंदर शो कर सकते हो, कर सकते हो बेटा आप सेम शो करोगे। पहले कितने आएगा आपका, 30 आएगा, 30 के अंदर ये पॉजिटिव साइन शो कर दिया जाएगा आपका। फिर 30 प्लस 42 62 आएगा बेटा, 62 यहाँ से आएगा आपका, यहाँ से शो कर लीजिए 62, उसके लिए शो कर लीजिए। रिमेनिंग 42 किसके लिए होगा आपका, इंग्लिश के लिए शो होगा। इस तरीके जो शो किए जाते हैं उसे क्या कहते हैं, percentage sub divided bar diagram show कहते हो। नेक्स्ट आता है जी आपका डेविएशन बार डायग्राम। इसी के अंदर नेक्स्ट आता है आपका deviation bar diagram. Deviation bar diagram के अंदर यदि आपको डेविएशन नेगेटिव वैल्यू हो तो आप किस तरीके से शो करोगे। उसके लिए सपोज आपको ईयर्स के लिए नेगेटिव जो है जो वैल्यूज़ दी गई है नेगेटिव दी गई है, तब कैसे शो करोगे। सपोज ईयर गिवन है, सपोज 17, 18 एंड 19, 3 ईयर ही ले रहे हैं। इसमें सपोज वैल्यू आपको 20 देता है, इसमें सपोज माइनस ट्वेंटी देता है, इसमें सपोज 10 देता है, तो इसके लिए डायग्राम कैसे बनाओगे, इस तरीके से शो कीजिए बेटा। वाई जो एक्सिस है वो आपकी पॉजिटिव भी लीजिए, नेगेटिव भी लीजिए, और एक्स एक्सिस पे शो करते हो आप हमेशा से ईयर शो करते हो, इस पे ईयर शो करोगे। ये क्या है आपकी सेविंग्स हैं, तो ये सेविंग्स शो करोगे, नेगेटिव में है या पॉजिटिव में है वो आप देख लीजिए। पहले 2017 की बात करें, 10 20 30, ये होगी बेटा आपकी माइनस टेन माइनस ट्वेंटी। पहले ये लिया बेटा मैंने 2017, 2018, 2019। इसके अंदर सेविंग कितनी है बेटा आपकी 30, तो 30 लीजिए बेटा, ये डायग्राम बन गया 30 का। नेगेटिव 20 है तो नेगेटिव 20 नीचे वाली साइड आ जाएगा बेटा, बस इसमें ये ध्यान रखना आपने। पॉजिटिव 10 है तो बेटा पॉजिटिव 10 ये बन गया आपका। इस तरीके से डायग्राम शो करोगे। इसे और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप लाइनिंग शो कर सकते हो, प्लस माइनस नेगेटिव साइन जो भी देना चाहो वो शो कर सकते हो। नेक्स्ट डायग्राम आता है बेटा आपका बार डायग्राम के बाद सेकंड पॉइंट आता है रेक्टेंगुलर डायग्राम।
रेक्टेंगुलर डायग्राम को क्या कहते हैं आप? आयत चित्र, आयताकार चित्र कहते हो। जैसे कि इसका नेम से क्लियर, इसमें क्या बनाया जाता है, आयत के रूप में होते हैं जो भी आपके डायग्राम बनाए जाते हैं। इसके अंदर जो मेथड बनाए जाते हैं, सब डिवाइडेड रेक्टेंगुलर बनाया जाता है, परसेंटेज सब डिवाइडेड रेक्टेंगुलर बनाया जाता है। इसके अंदर भी दो मेथड आएंगे। ये डायग्राम जो है आपके वन डायमेंशनल भी हो सकते हैं, टू डायमेंशनल भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है आपके पास डाटा किस तरीके का दिया गया है। तो इसके अंदर जो है फर्स्ट रेक्टेंगुलर को डिवाइड किया गया है दो में। फर्स्ट आता है सब डिवाइडेड रेक्टेंगुलर डायग्राम, सेकंड आता है जी percentage sub divided rectangular diagrams. ठीक है, इसका एक एग्जांपल लेते हैं और एक इसका एग्जांपल लेते हैं सब डिवाइडेड का, और एक लेते हैं हम लोग जो है परसेंटेज का। इसमें एग्जांपल लीजिए।